राम राम जी मेरा नाम रितेश कोशिक है अर्याना से तो अब मैं पहले आपको थोड़ी मोटिवेशन सुनाओंगा फिर थोड़ी प्यार फिर दिल की बात और फिर बेवफाई लाश्ट मैंने बेवफाई नहीं सुनाओंगा मैं ठीक है सीने में आग छुपा रखी है चहरे पर मुस्कान सजा रखी है और जिससे भी मिलते हैं बड़े अदब से मिलते हैं आखों में सब की धुल उड़ा रखी है बहुत शुक्रिया एक और सुनिये का मोटिवेशन ये लगतर है का मोटिवेशन है कुछ बहुत डगमगाल ये कदम अब सम्हलने का वक्त आया है और बहुत जीले जिन्द की शराफत में अब बिगड़ने का वक्त आया है बहुत बहुत शुक्रिया तो दो शेर सुनाओंगा मैं छोटे छोटे आपको प्यार पे सुनियेगा आपकी तवज्ज़ चाओंगा मैं पहला उसने भी आज क्या कमाल पूछा है उसने भी आज क्या कमाल पूछा है बहुत दिनो बाद मेरा हाल पूछा है जाता है बहुत बहुत शुक्रिया अब दिल की बात हो जाए एक शेर शायरी सुनिएगा ये दिल कंबक्त दवाई मांगता है यहां कोन इसका अपना है गवाही मांगता है ये दिल कंबक्त दवाई मांगता है यहां कोन इसका अपना है गवाही मांगता है और जख्म वियब लगे हैं इसकी चाहत की दिवारों से यह जब गलत फैमी में है जो सिकाई मांगता है वीडियो बणा ले ना मुझे एक और सुनेगा यह लगता है कि यह देखने आप क्या पगड़ते हैं इसमें ठीक है लाश लाइन में जब से उसकी और से विदाई मिली है मुझे सच मानिये एक कैद से रिहाई मिली है मुझे और इबादत करता नहीं ठकता मैं खुदा की अब बरसो बाद जो ठंड में नहीं रजाई मिली है मुझे बहुत बहुत शुक्रिया समझाया होगा आपको अब बेवफाई पे स्टार्ट करता हूँ मैं बेवफाई पे कुछ ज़्यादा कंटेंट है मेरे पास सुनिएगा सुले हो गई है आज हम दोनों के बीच सुले देखे है किस बात पर हुई है सुले हो गई है आज हम दोनों के बीच वेग भाई सुले हो गई है आज हम दोनों के बीच अब ना वो मुझसे बात करेगी और ना मैं उससे एक और सुनेगा एक शेर सुनेगा शायर ही सुनेगा यह मैंने जिसको सुनाई वो कह रहे हैं कि reality पर only reality Möglichkeiten है मैंने ने तो लिक हिँ आप देखेगा reality पर or not इसकदर उसने मुझे अलग किया कि दुबारा खुद का होने नहीं दिया इसकदर उसने मुझे अलग किया कि दुबारा खुद का होने नहीं दिया अलफाज दिल को चीर देने वाले थे लेकिन सब चुप रह कर सुन लिया इसकदर उसने मुझे अलग किया कि दुबारा खुद का होने नहीं दिया अलफाज दिल को चीर देने वाले थे लेकिन सब चुप रहकर सुन लिया और उसको क्या पता क्या बीती होगी मुझ पर उसे दूर जाता देख आखों में पानी आया जरूर था लेकिन मैंने छलकने नहीं दिया एक गजल सुनेगा बहुत अच्छी गजल है जिन्दगी में पहली बार लिखी थी मैंने तो बहुत मेरे वोत अच्छी लगिए आपको देखते हैं क्या। सुनते हैं इसमें सुनेगा बस यही दोहरी मार तो सही है हमने जिन्दगी भर कि पहले उसके बगैर जीया फिर बन के उसका गैर जीया बस यही दोहरी मार तो सही है अमने जिन्दगी भर कि पहले उसके बगैर जिया फिर बनके उसका गैर जिया और वो भूल कर भी मुझे याद नहीं कर रही है और मैं आज तक जितना भी जिया उसकी याद में जिया और वो भूल कर भी मुझे याद नहीं कर रही है और मैं आज तक जितना भी जिया उसकी याद में जिया और ये सितम ही तो है कि उसे देखना तक नसीब नहीं है मुझे और उसके भाग तो देखो कि वो मुझे देख भी रही है वो मुझे सुन भी रही है उसके भाग तो देखो, वो मुझे देख भी रही है, वो मुझे सुन भी रही है और मैं लाचार हूँ कि कुछ कर नहीं सकता उससे बतलाने का मन तो है, बाते कर नहीं सकता मैं लाचार हूँ कि कुछ कर नहीं सकता उससे बतलाने का मन तो है, बाते कर नहीं सकता और अब तो बस इसी भरम में ये जिन्दगी बितानी है हमें कि आखों के आसू छिपाने हैं और चहरे पर हसी दिखानी है हमें और एक और सुनियेगा एक और गजल है थोड़ी मजा आएगा आपको शुनते हुए कि नर्म लहजा रुख सक्त की बात मत कर नर्म लहजा रुख सक्त की बात मत कर कुछ भी कर मगर हक की बात मत कर तेरे सताय हैं तेरे सताय ही रहेंगे यू वक्त बेवक्त की बात मत कर और पसंद तुझे भी नहीं पसंद मुझे भी नहीं यू बातों की लगी लट की बात मत कर और माना के प्यार था तुझे भी कभी, मुझे भी कभी मेरा बिल्कुल सच्चा था तुआ अपने सच की बात मत कर आखिर में एक छोटी शी बस खतम ओने वाड़ी है, लास्ट है कि खत फिर कभी इदर उदर हुआ ही नहीं खत मतलब messages करते हम खत फिर कभी इदर उदर हुआ ही नहीं खत फिर कभी इदर उदर हुआ ही नहीं वो अपनी जिन्दगी में खुश मैं उसकी खुशी में खुश बहुत बहुत शुक्रिया झाल